इंस्टाग्राम में अगर आपने अपने अकाउंट के लिए टू फेक्टर ऑथेंटिकेशन को ओन क्या हुआ है और जब आप लॉग इन की ट्राय करते हैं पासवर्ड डाल कर और इस तरीके से आपके साब में एंटर बैकप कोड का ओप्शन आता है तो कैसे आपको यहां से इंटर करना है कहां आपको मिलेगा यह बैकप इंटर करने का ऑप्शन है और यह आपको प्रोवाइड होता है जब आप टू-leader अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के लिए तो यहां पर लिखा इसेवड एस स्क्रीन शॉट और फोन अब आपने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए जो लॉगिन मेतर्ड सेलेक्ट किया है जैसे कि टैक्स मैसेज या फिर ऑथेंटिकेशन एप वह अगर आपके वर्क नहीं कर रहा है आपके पास एक्सेस नहीं है आपके नंबर का या जो भी प्रॉब्लम है तो आप यहां से बैक अप कोड का यूज करके जो है अपने अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं तो अब आपको अपनी गैलेरी में चैक करना है जब आपने टू फैक्टर ऑथेंटि जो है स्क्रीन शॉट लिया तो वो पिच्चर के फोल्डर में सेव हो सकता है तो आपको उसमें भी देख लेना है तो इस तरीके से आपको जो है यह बैक अप कोड यूज करके अगर आपके सिक्यूर्टि मैथर्ड वर्क नहीं कर रहा है कोई प्रॉब्लम आ रही है तो यहां से ट्रस्ट इस डिवाइस को ऊंड़ सकते है ताकि इस डिवाइस पर जो है नेक्स टाइम लोगिन कोड के लिए नहीं पूछेगा और इस ट्रस्ट इवाइस का यूज करके आप दूसरी डिवाइस में जो है इसली लॉगिन कर पाएगे ठीक है तो यहां से कंफर्म क में आना है ठीक है और settings में आपको security में आना है यहां से two factor authentication में आना है यहां देख सकते है two factor authentication on है इन में से आपका एक जो है how you receive login quotes इन में एक option हो सकता है यहां पर text message का option select किया हुआ है अब additional methods में login request on है यहां पर ठीक है तो एक notification send होगा जब आप नई device पर login की try करेगे तो उसको notification को एफ्रूव करके आप जो है नई device पर login कर सकते है और notification send होगा जो trusted device होगी जैसे कि यह डिवाइस है तो यहां पर backup code का option है यहां पर जाकर आप recovery code देख सकते है और एक backup code का यूज आप एक बार कर सकते है और यहां से आप नई backup code भी ले सकते है यहां से screenshot लेकर भी सेव कर सकते है इन backup code को आपको एक safe जगह पर रखना है अब यहां से trusted device में आप trusted devices को manage कर सकते है इन device पर login request sent होगी जिनको आप एफ्रूव करके नई device पर easily login कर सकते है